Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, काफ़ी लोगों को डाउट था कि IBPS SO IT के लिए जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं तो हमें प्रोफेशनल नॉलेज जो है ये कहाँ से प्रिपेयर करना है। एक्चुअली इसका जो नोटिफिकेशन है अब आउट होने वाला है, किसी भी टाइम ये आउट हो सकता है, ठीक है। वैसे नवंबर के फर्स्ट वीक में सबसे ज़्यादा चांसेस है इसके आउट होने की, क्योंकि अगर प्रीवियस ईयर की बात करें तो थर्ड ऑफ नवंबर को इसका नोटिफिकेशन आउट हुआ था। अब बात आती है कि हमें इसे प्रिपेयर कहाँ से करना है। प्रीलिम्स तो हर कोई प्रिपेयर कर लेगा क्योंकि उसकी मॉक टेस्ट सीरीज़ बहुत अवेलेबल है, अड्डा टू फोर सेवन पर अवेलेबल है, वहाँ से आप कर सकते हैं। बाकी क्वेश्चंस मिल ही जाएंगे आपको रीजनिंग, क्वांट एंड इंग्लिश के। लेकिन जो मेन आती है वो है मेंस की प्रिपरेशन हमें कैसे करनी है, और अभी से ही लेकर चलेंगे तो अच्छे से प्रिपेयर कर पाएंगे, क्योंकि इसके अंदर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं थोड़ा डीप में पूछे जाएंगे, और क्योंकि जो मेंस है खाली उसके अंदर आपका यही टेक्निकल पार्ट आने वाला है जो भी आपने बीटेक में पढ़ा था, और उससे अलग कुछ नहीं आएगा, ठीक है। सो अगर हम बात करें इसमें हमें क्या-क्या प्रिपेयर करना है वो आपको बता देती हूँ, और कौन सी बुक अच्छी है इसके लिए जो मैंने खुद पढ़ी है, ठीक है। सो ये जो बुक है ये है IT officer handbook. ये बेसिकली जो है अड्डा टू फोर सेवन की ये बुक है, ए एस I T के नाम से भी ये है बुक, ठीक है। सो इसके अंदर जो बुक मतलब जो, आ, वो दे रखे हैं टॉपिक, इसमें आपको हर सब्जेक्ट के टॉपिक मिलेंगे और उतने ही मतलब, अ, चैप्टर्स है हर एक मतलब टॉपिक से रिलेटेड। जैसे नेटवर्किंग है उसका चैप्टर है, तो वो मतलब सब कुछ, अ, वो कर रखा है इन्होंने। अ, इसके अंदर आपको सब कुछ कवर मिलेगा। लाइक देखिए जैसे सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर की बात करें तो इंट्रो हो गया, ठीक है। Then software क्या होता है, हार्डवेयर क्या होता है, मेमोरी का बेसिक क्या होता है, पोर्ट्स क्या होते हैं, पोर्ट्स नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, then types of computer. तो ये सब जो है सब कुछ अवेलेबल है और सब कुछ बहुत अच्छे से कवर किया हुआ है। इसके अंदर जो एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना वही टॉपिक बहुत ज़्यादा कवर है इसके अंदर, ठीक है। जो हमने बीटेक में बुक भी पढ़ी थी, लैंग्वेज सारी वही है इसके अंदर, मतलब बहुत ईजी लैंग्वेज भी नहीं है, आराम से आप समझ सकते हो। जिसने भी बीटेक मतलब IT से किया है या सीएस से किया, आराम से आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। बाकी आप डीबीएमएस में देख सकते हैं, इंट्रोडक्शन है, then database architecture है, then E R model है, then relationship database management system, normalization है, और एसक्यूएल के बारे में है, beyond MySQL, transactional control, deadlock, deadlock handling, तो सब कुछ है इसके अंदर, ठीक है। सो आप देख सकते हैं सारे चैप्टर्स इसके अंदर आराम से कवर है। तो अगर आप इस बुक को परचेज करते हैं ना तो डेफिनेटली ये बुक आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प, मतलब पक्का हेल्प मिलेगी आपको इस वाली बुक से। सो आप डेफिनेटली इसे परचेज कर सकते हैं, कुछ भी वेस्टेज ऑफ मनी बिल्कुल भी नहीं है ये बुक, क्योंकि बहुत अच्छे से कवर किया है। और सबसे अच्छी बात पता है क्या है इस बुक की, सबसे अच्छी बात ये है कि आप जैसे सपोज चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है, अब आपने जो भी चैप्टर पढ़ा उससे रिलेटेड आपको क्वेश्चंस करने हैं ना, तो इसके बाद जो है जस्ट मतलब चैप्टर कंप्लीट होने के बाद आपको इसके मतलब क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे उसी चैप्टर से रिलेटेड। सपोज पहले ये जो है ये हमारे डेटाबेस का है, ठीक है ना, अब इससे रिलेटेड हमें क्वेश्चंस करने हैं, तो ये जैसे ख़त्म होगा काफ़ी लंबा है क्योंकि डेटाबेस ऑब्वियसली हो गई, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप देख सकते हैं ये रहे इनके क्वेश्चंस, यहाँ से प्रैक्टिस सेट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन भी कर सकते हैं आराम से। तो आई होप आपका जो है सारा डाउट क्लियर हो गया होगा कहाँ से आपको प्रिपेयर करना है। तो अगर आप एक बार इसे बुक को पढ़ लेते हैं और ज़्यादा पेजेस भी नहीं है, आराम से कवर हो जाएगा। वैसे तो वन मंथ मिलता है फ्री के बाद, जो रिजल्ट आएगा उसके बाद आराम से आपका हो जाएगा, ठीक है। इसमें जो टोटल पेजेस है वो थ्री फिफ्टी टू पेजेस है, आराम से कवर हो जाएगा आपका, ठीक है। सो आप ये बुक परचेज़ कर सकते हैं, आराम से आपको मिल जाएगी अमेज़ोन पे, फ्लिपकार्ट, मतलब जहाँ से भी आप परचेज़ करते हैं तो आराम से मिल जाएगी, तो आप ये परचेज़ कर सकते हैं। सो आई होप आपका डाउट जो है बुक से रिलेटेड सॉल्व हो गया होगा। बाकी अगर कोई भी डाउट होता है IT officer से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.